दोस्तों, rajasthan royals की टीम दोबारा कभी ipl नहीं जीती। उसने सिर्फ ipl की पहली ही ट्रॉफी अपने नाम की थी, लेकिन इस बार ये टीम जीत हासिल करेगी या नहीं, इसका अंदाजा उसकी टीम देखकर ही लगाया जा सकता है। आइए इस वीडियो में हम आपको राजस्थान का पूरा स्क्वाड दिखाते हैं। सबसे पहले rajasthan royals के बल्लेबाज देखिए। इनके पास वेस्ट इंडीज के शिमरॉन हेटमायर पहले से ही थे और अब इन्होंने ऑक्शन में जो रूट को भी खरीद लिया है। इनके अलावा इंडियन बल्लेबाजों में देवदत्त पडिक्कल, रियान पराग और यशस्वी जायसवाल जैसे शानदार युवा खिलाड़ी भी इस टीम की बैटिंग को मजबूती देते हैं। इतना ही नहीं, राजस्थान के पास विकेट कीपर्स में इंग्लैंड के धाकड़ बल्लेबाज जॉस बटलर पहले से ही मौजूद थे और अब इन्होंने साउथ अफ्रीका के डोनोवान फरेरा को भी खरीद लिया है। वहीं इंडियन विकेट कीपर्स में आक्रामक खिलाड़ी संजू सैमसन और अनकैप्ड खिलाड़ी ध्रुव जुरेल को राजस्थान ने रिटेन करके रखा था और इस बार कुणाल राठौड़ को भी इन्होंने खरीद लिया है। इस टीम के पास ऑलराउंडर्स की कमी थी तो इन्होंने वेस्ट इंडीज के जेसन होल्डर को खरीदकर वो कमी भी पूरी कर ली है। वहीं इंडिया के रविचंद्रन अश्विन, आकाश वशिष्ठ और अब्दुल बसित भी इस टीम के ऑलराउंडर्स होंगे। अब जरा इस टीम के गेंदबाज देखिए। न्यूजीलैंड के ट्रेंट बोल्ट और वेस्ट इंडीज के ओबेड मैकॉय को तो इन्होंने रिटेन करके ही रखा था और इस बार इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के स्पिनर एडम सांबा को भी अपनी टीम में शामिल कर लिया है। वहीं इंडियन गेंदबाजों में प्रसिद्ध कृष्णा, केसी करियप्पा, नवदीप सैनी, कुलदीप यादव, कुलदीप सेन, केएम आसिफ और शानदार स्पिनर युजवेंद्र चहल भी इसी टीम का हिस्सा हैं और ऑक्शन में राजस्थान ने मुरुगन अश्विन को भी खरीद लिया है। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि संजू सैमसन की कप्तानी में अब rajasthan royals चैंपियन बनेगी या नहीं? आप अपनी राय comment जरूर करें और राजस्थान की टीम में आपका फेवरेट खिलाड़ी कौन सा है ये भी comment जरूर करें।